तो कैसा रहा आपका ये बजट इसको लेकर आज हो रही है दिन भर चर्चा और आगे भी ये चर्चा जारी रहेगी और जिस तरह से वितमंत्री ने अपना ये अंत्रिम बजट पेच किया सरकार का उससे संकेत और संदेश साफ है कि चुनाव का मौसम है और ऐसे में छप पर पाड़कर सरकार ने जो देना चाहा दिल से देना चाहा और कुछ मजबूरी में भी देने की कोशिश की गई और ऐसे में इस बजट की समिक्षा करने के लिए अमार साथ तमाम महमान इस पक्स्टूडियो में मौजूद हैं दैरादून से भी मौजूद हैं और साथ-शाथ के नजरिये से बताएंगी हमें कि आखिरकार ये बजट कैसा है लखना उसे भी हमार साथ एक मेमान जुड़ चुके हैं सबसे पहले दसमाना साब आप ही के पास हमाना चाहेंगे आप आपने कहा कि बजट में कुछ ऐसा नहीं है तिलक भाई सब चुनाव के लिया से अब मैं आप से जानना चाहूंगा कि इस बजट में आपको बुरा क्या लगा यह बुरा नहीं देखिए पांच साल तक आपने इस देश की जंता को जो बादे किये थे आपने जो इतने बड़े बड़े जुमले दिये थे आपने दो करोण बेरोजगार नौजवानों को हर साल रोजगार देने की बात कही थी पांच साल पूरे होने को जा रहे हैं और बेरोजगारी 45 वर्सों में सारे रिकॉर्ड तोड़ चुकी है पूरे देश के अंदर पांच सालों तक किसानों का इतना बुरा हाल रहा पूरे देश के अंदर किसानों की आत्मात्या और उत्तराखन तो आप जानते हैं उत्तराखन को आप कवर करते रहे हैं पहली बार 70 गिल्टा वाली से अकर कर यहां पर एक ने मंत्री के दरवार में आत्मत्या करी उसके बारे में आप जानते हैं राजी के अनदर और पूरे देश के अंदर जो आप ने तबाम बादे इस Pastor ऑप inडिया से एप दॉन करके चो सारी बाते कही थी, वो फेक हुई, वो फरजी बाते साबित हुई, आप देश को पांच साल तक कुछ नहीं दे पाए, और आज आप खड़े ओकर के संसंद में अपनी हसी कर रहे हैं, ठिडोली कर रहे हैं, इतना खिल खिला के हस रहे हैं, कि एक बार मैंने मूर्ख बना दिया, अगर आप पूरा अंदाजा लगाएंगे, दो हजार रुपिया आप पांच साल में दे रहे हैं, तो इसका मतलब आप दो हजार रुपिया दे कर कि किसान की जो इजजत है और सम्मान है, उसको खरिदना चाहते हैं, दस्माना जी, पूछना चाहता हूं, कि आज जो इतना बड़ा बेरोजगानी का आकड़ा सामने आया है, आपने पात साल क्या किया, आपने ये किसान की अटकर हुझा रियाज किसान हो पाए किसान कितना और हों पाए इसको लेकर चर्चा नहीं वीजै है कि यह चोटे खिसान के बने खाते में 6,000 रुफैं आप्ला किन करए मिरोध करें का तो आपकी विदाई हो रही है तब आप 6,000 रुपया दे करके बड़ा हैसान कर रहे हैं किसान के उपर आपके आगे जवाद दिया है कि किसानों का शिक्र राहूल गांदी नहीं थे देश के देश के देश के प्रधान मंत्री राहूल गांदी नहीं थे देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी थे जो किसानों के लिए दस दिन के अंदर सरकार बनने के दो बंटे के अंदर मंत्यप्रदेश राहिस्थान और चंतिसगर में हुआ है हमने किया है और आप से कह रहा हूं कि छो आज आप जो फुखना कर रहे हैं क्या है ये घोशना आप पेहने बजय बेझ्ट में लिगड़ सकते थे दूसरे बजय पर शक्ते थे अरे चॉतिय बजट में कर देख रहें धर दूसरी में के पास तक गरादेर oficial reference का एलान किया था वह कौंसा वर्ष था? जब आप में कर्ज माफी का एलान किया था किसानों की? 62,000, 63,000,000 करोड का कर्ज माफ किया था UPS सरकार ने आपको मालूम होगा. मुझे मालूम है तभी तो मैं आप से समय पूछ रहा हूं वह टाइनिंग क्या थी सर दस माला जी आप आप आरोप तो लगाते हैं नहीं मैं जानता हूं मुझे यह भी बताई द्रहा थी मैं आपको बता रहा हूं कि यू-पी ए वन में 22,000 करोड रूपय का रिण माफ किया थी चुनावी वक्त था सर, और बहतर हजार क्रोड का रिल जम्रा प्याता उसके बाद UPA2 सरकार रिपीट हुई थी, जवेन प्रमुक्त साथ भी BJP के और समार साथ चुड़ गए है, मन्रेगा याद है न आपको, मन्रेगा याद है, मोदी जिवो भी याद है, सर, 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 मुझे सब याद है, एक रुप को जैए, सर, अराम से सर, क्यों परिशान हो रहे हैं सर, एक सेकंड दस्माला जी, एक सेकंड, सथांशु जी भी मार सर चुड़ गए हैं और शास्टी लखना उसे, एक सेकंड, सर, मुझे काये को परिशानी सर, मुझे तो बजट इसी तरह ही पढ़ना है सर, इससा में भी पढ़ रहे हैं, आगे ही पढ़ेंगे सर, इसकी सरकार होगी, हमें क्या दिखकर, एक सेकंड, सर, पहले तो बहुत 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 बाधाई, सुन तो लीजेए, सवाल तो सुन लीजिये, सहर, बधाई में बधाई में बजट से पहले आपका कोईशन भी सुन हमा क्योंकि और पूर्ण बजट में इसलिए कह रहा हूं कि जो पहले बजट है जिन पर हमारे कांग्रेस के मित्र भी सवाल उठा रहे हैं, अगर मैं पीछे चला जाओं तो फिर 64 साल का रिकार्ड निकल का है, हम साड़े चार साल का जवाब दे दे रहे हैं, हमने साड़े चार साल में जो जुम्ले चलाए जिदे इसमें, अगर सच्चा ही कहीं सा आपने सीखी है तो भारती जिंदा पार्टी ने सीखाने का साल किया है, मैं तो आप से पूछना जा आता हाउज जोष, आप तो पहले ही जुरू होगए ज़र, आज भी जोष भी जोष भी जोष नियोगर तो कब ह जोगा, क्योंकि हमारी कोई एक दिनी की रंडीत ही नहीं है, हमने जिस दिन से संसद में कदम रखा है, हमारे माननिया परधान मंतरी जी ने, उस दिन से और आज तक बराबर वो उपनी, जो उनूह ने नीती तय की थी, जो तय किया था, देके सबसे अच्छा उन्होंना बह मैं सबसे अच्छी चीज यह बता देना चाहता हूं कि आज भारत का कैबिनेट जो प्रधानमंति जी के साथ खड़ा है उसने दुनिया में एक निशाल कायम किये है कि लोग तंत्र में लोग तांत्रिक तरीके से सरकार को चलाने के लिए सबसे अच्छी बात किया है कि तैयार की गई है और वह कैबिनेट का ही असर है तिलक सर में बता देना चाहता हूं कि जी सबसे बड़ा काम हमने जो किया गरीब पिछडा अती पिछडा कमजोर हर वर्क के लिए काम किया है और किसान को भी उसमें मुख्रूफ से रखा है देखिए हर जगे अभी अभी हमारे मीतर कांग्रेस के बता रहे थे मुझे अच्छा लग रहा ठीक है कोशन उठाना चाहिए उन्हें कोई पूछने वाला चाहिए कि उन्होंने पिछले 64 साल में इस देश पर कब्जा करें बैठें जिस दिन से देश आजाद हुआ है को किसान के बारे में उनकी कौन सी नीती ऐसी ह सक्सेद रही है हम ने तो 12 22 वस्तों में ऐसी किसान से संम् enorme लिए जिनकी आज दुबना करने का काम क्या हमारी सरकार में और परमान यसां की दो पर्तिक्ष पूरा रिकार्ड मैं बोलते रहोऊ बार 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 चौट शुछान जुम में निकाल के लाता हूं इलक सार आप उसका सारा सर्वेक राइए चिल लारे यांँ किया प्रेंस अगनिस सरकार को उक Perfect कि में पेशा रहा हुआ एक सफ हो गवी पार एक कम अना है udo cuahu ऐका ब्रण comprehend अबने का every one a अब परकिन सबस्याइबक करतों सोनाप में अपड़िए बशबत से नहीं सुनुन hz कुछ लोग हमें विदाई की बात करते हैं बार-बार की अंत्रीम अंत्रीम क्यों है हमने काम इतने की हैं कि जनता हमें दुबारा दौराना चाहिए सुधानशु जी मैं आपके पास आ रहा हूं सार इस बजट में आपको क्या लगता है कि सबसे सुनहरा कौन सी ऐसी चीज है जो आपको सबसे ज़्यादा भा रही है इस बजट के अंदर देखें यह एक तरह से बड़ा बैलेंस बजट है इसमें इन्होंने फार्मर सोशल सेक्टर सर्विस करने वाले लोग टैक्सपेयर MSME सभी को उन्होंने रखा है बैलेंस करके रखा है और जिसको कभी-कभी का जाता है इंडस्ट्री को बहुत नहीं मिला है इसमें कुछ करता हूँ क्योंकि उसको उन्होंने यही माना है कि हमने आपको पहले ही दिया हुआ है और अगर देखा जाए तो बहुत सारी चीजे जैसे अब GST हो गया जिएस्ट के अब दीरे एवरेज मंतली जो है वो करीब 97,000 करोड का पहुच गया है जो दीरे दीरे लाग करोड के करीब हम पहुच जाएंगे तो जैसे जैसे टैक्स कलेक्शन हमारे अच्छे हो रहे हैं और यह जैसे यह फिगर्स है कुछ आपकी जो हम लोगे बारा आठ लाग करोड था 2014 में तो आल्मोस्ट डबल की बात है तो टैक्सेज और कंप्लाइंस यह कंफर्म करती है कि साफ हमारा देश सही प्रगती पर है ठीक आप से मैं एक बात जाना चाहूं मुझा और आप ने जीसे और भी है कि हम लोग मैं उसी से उसी बात से आप समना चाहरा क्या मैं मानलू कि जीस्ट लागू होने के बाद सरकार का जो अनुमान था वो अनुमान के मताबिक जो है वो रिविन्यू हासिर हुआ हमें आप यह क दरीब है क्योंकि जब हम लाग करोन अबव जाएंगे तो हम एक्चुली अचीव कर पाएंगे उसको नहीं सरकार को उमीद थी ना कि लगबग 14 लाग करोन रुपर हम जुटा लेंगे GST से जो उमीद थी मैं उस आकड़े का जिक्र कर रहा हूं सर देखें ऐसा होता है बैब बिल्कुल आप ठीक है लेकिन कहना यह होता है कि कोई भी चीज जब इंप्लिमेंट होती है वो अपना वक्त लेती है और हम उस डीटेल में नहीं जाना चाहते हैं पहले कंप्लाइंस बहुत कम थे अब उन्होंने उसको बहुत लिबरलाइज किया है और लिबरलाइज करते हुए बहुत से छोटे उनको छोड़ भी दिया है जो उन्होंने फर्दर चेंजिस भी अपने next year से उन्होंने किये है कि 20 लाक वालों को जगे 40 लाक वालों का quarterly returns का तो व एक पूरा एक एक देश वाला जो सब्जेक्ट हुआ है उससे कंप्लाइंस काफी बेटर दरसल मैं इस बात को लेकर भी जाना जाना था था और जैसे तक्री प्रोग्रेस कर रहे हैं सर उन राज्यों के बारे में भी तो सोचना पड़ेगा न हां हां लिट्स निकलते हैं so वो डिपेंड करता है अलग-अलग राजिय की एक अलग सिती है उसके बेसिस पे है अब जैसे अगर यूपी को कहा जाए तो यूपी को तो बेनफिट ही हुआ है कि अक्ति does mean if you never do कि हमने फिली एचीव कर लिया लेकिन हमारी दिशा सही है ठीक है ओके एक बात अब मुझे आप यही कहने का है कि मतलब इस ठीक सर मैं आपके पास आता हूं एक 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 करके मैं पहलू को समझ लूँ फिर उसके बाद डिबेट ओपन होगी आप एक उसे से सवाल भी कर लिए हो फो यह पस्ती नहीं आशित सरकार जी फिर मैं आपके बा यह लाओंगा कि क्या यह माले कि इससे पहले कभी चुनावी बजट आता ही नहीं था चुनावी बजट है कोई ऐसा दोस्तों नहीं कर दिया चुनाव में जो राजनेतिक पार्टी चुनाव बिजट लाए उसमें बैप कोई आपत्य नहीं करता हूं लेकिन अगर आप दूसरा है अगरी कल्चर, इंडरस्टी में पिछले 30-40 वर्सों में बहुत सारा इंफ्यूजन हुआ, पैसे का इंवेशन हुआ, लोन का इंफ्यूजन हुआ, और अब यह जो आखिर लोग चिला रहे हैं, किसाब लोन लेकर बड़े-बड़े 2-3 कारवारी बाहर भाग गए, तो इंडरस्टी में जितना पैसा इंवेस्ट करना था, सरकार ने किया, और उसके प्रतिफल हमें मिल रहा है, लेकिन एगरी कल्चर ग्रोथ 2-5-3 और उसके जागे मुश्किल से साड़े-3 पहुँच पा रही है, एगरी कल्चर में इंवेस्टमेंट नहीं हुआ, और वो चाहे वो एगरी कल्चर हरित करांती एक हो या हरित करांती दो हो, उसमें जो जो तरीके अपनाए गए उसने भारत की एगरी कल्चर सेक्टर को बहुत नुकसान पहुचाया, क्योंकि यह महत्पूर्ण सवाल, आपने आगर यह बात किये तो बहले ही सरकार करें, महंगाई की बात ना करें, पूरे सेक्टर को अगर आप मजबूत बनाना चाहते हैं, तो आपको capital इन्फ्यूज करना पड़ेगा, जैसे आपने electronic सेक्टर को किया, cement सेक्टर को किया, construction सेक्टर में हमने इन्फ्यूज किया, इसी तरह से agriculture सेक्टर में पिछले 64 बजटों में, कितना पै budget speech में नहीं आती है, वो यह होती कि पिछले बजटों, बजट में जितना पैसा allocate किया, वो allocated money expenditure में गया या नहीं किया, आपने एक हजार करोड कह लिया कि साब हम फ़लाने सेक्टर में कहीं कह दिया, दस हजार करोड करेंगे और वो पैसा खर्च एक पैसा नहीं किया, infrastructure के अ अब यह agriculture sector में जो investment हो रहा है, इसका result होगा कि जो green revolution number one और green revolution number two से, जो seeds हमारे थे, वो hybrid seeds आ गए, उसका परणाम गया हुआ है कि हमारे जो शुरू में हमारा production बहुत तेजी से बढ़ा, यह का हो, धान का हो, pulses का हो, लेकिन उसके बाद में यह seeds, जो कि विदेशी कंपनियों के हाथ में हैं, वो किसान को छोटे किसानों को बहुत महेंगा पड़ रहे हैं, अब क्या है कि इसको सरकार ने जैसे पूरे नौर्थ इस पे अंदर, आप देखेंगे कि organic farming को प्रोच साहित किया है, मैं दरसर इस combination को समझना चाहरा था आप से, फिर में स्वातिया आपके प महंगाई तभी बढ़ती है, अगर demand बढ़ती है कम है, सुधान शुदी आप इक्तफाक रखते है कि महंगाई दर से किसानों कोई लेना देना नहीं है, यह मैंने नहीं कहा है, अगर कोई भी उपखता है, चाहिए वो किसानों, नौकरों, मजदूरों, महंगाई का असर तो पड़े नहीं, जो भी रोटी खाएगा, जो भी टीवी चलाएगा, जो भी सड़क पे चलेगा, उसका खर्चा जो भी आएगा वो तो है, लेकिन महंगाई दर तो घट रही है, अमिशा कुछ कह रहें बजट पर, फिर मैं उसके बाद स्वातिया आपके पास आता हूं, जर इसके सभी किसानों को, प्रजान मंत्री किसान सन्मान योदना के तहट, छे हजार रुपिया साला ना दिया जाएगा, दो दो हजार की तीन किस्तों में, ए छे हजार रुपिया, हर किसान के पास पहुंचेगा, और इसके कारण, सरकार करीब करीब 75,000 करोड रुपिय का बोज सहन करकर, किसान भाईयों के मदद के लिए खड़ी रहेगी, मैं मानता हूं कि ये कदम, किसान की आए दो गुना करने में, बहुत उप्योगी होका, क्यूंकि जो किसान बैंक से रून नहीं लेते हैं, उनको भी ये फाइदा ह होने बाता है, बैंक के कर्ज की माफी सिर्फ एक बार होती है, बैंक के कर्ज माफ करने से उनी किसानों को फाइदा होता है, जो रून लेते हैं, बेश के करोड़ों किसाने से हैं, जो रून नहीं लेते हैं, करीब करीब 50-30 किसाने से हैं, जो रून नहीं लेते हैं, उनको तक भी यह फाइदा पहुचेगा और यह फाइदा हर साल पहुचेगा यह योजना है जैसे मंदेगा हर साल होती है इसी तरह से यह योजना हर साल रही तो मैं मानता हूं एक लंबे समय के लिए किसानों को सहयता देने की यह योजना देश के हर गरीब किसान के लिए छोटे किफलान के लिए बहुत उनको इन्पूर्ट के लिए किसान को खेती की सुरुवात करने के लिए बहुत मदद रूग भूगी इसके साथ काम देनू समवर्धन आयोग बनाकर प्रधान मंत्री जी ने घौँ समवर्धन के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया है हमारे समविदान के मात दर्शक सिध्धान्तों में घौँ समवर्धन और घौँ संदक्षन दोनों प्रमुक रूप से उल्लेखित किये गए है गायों की नसल को सुरक्षित करना उसको बढ़ावा देना घौँ सालाओं का निर्मान करना अनेक विद घौँ समवर्धन के उल्लेश्चों को एक काम देनू समवर्धन आयोग पून करने में सहयता करेगा और हमारी सनासन संस्कूति में चाहे पूज्य बापु हो या विनोबा भावे सब ने घाय के महत्व को हमारे समाज जीवन में हमारे अर्थ जीवन में स्विकारा है और पधान मंत्री जी ने काम देनू समवर्धन आयोग से इसको बल देने का काम किया है किसान क्रेडिक कार्ड में समय पर भुक्तान करने पर कुल दो और तीन ऐसे पांच कतिसत की रियायत दे कर एक बहुत बड़ी और राहत समय पर भुक्तान करने वाले किसानों को भी है मैं मानता हूँ ये बहुत बड़ी बात है देश के जी डीपी में बहुत बड़ा योगनान करने वाले मच्वारा समूदाय के लिए भी मस्य पालन विभाग को अलग से बनाकर एक नई सुरुवात भारती जंता पार्टी की नरेंद्र बोधी सरकार ने की है और देश के करोड़ों मच्वाराओं के कल्यान के लिए एक मस्य पालन विभाग अब सीधी कामगीरी करेगा इससे मच्वारों का कल्यान करने में सहायत हूँ प्रदान मंत्री क्रमयोगी मांधन योधना देश के लगवग लगवग दस करोड़ से ज्यादा जरीब स्रमिकों को साथ साल की आयू के बाद तीन हजार रुपिये का पैंसन जिसमें उनके जितना ही कंट्रिबिशन भारत सरकार करेगी यह बहुत बड़ी रियायत लेने वाला है छोटा सा ठेला चलाने वाला पगरिक्सा चलाने वाला छोटे छोटे काम करने वाले खुद्रा मद्दूरी करने वाले सभी स्रमिकों की व्रुद्धावस्ता में एक तीन रुपिया उनकी व्रुद्धावस्ता को पार करने में बहुत सहायता करेता। संगटिक सित्र के मद्दूरों के लिए भी बोनस और बोनस मिलने की पात्रता दोनों को बढ़ा कर एक बड़ी राहत देने का काम भारती जंता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने जिए गुमन्तु समुदाई के लिए भी एक आयोग बना कर गुमन्ती जातियों के कल्यान के लिए अब सीधा काम करने का एक जरिया भारत सरकार ने इस बजेट में सुरू किया है मैं मानता हूं कि गुमन्तु जातियों के लिए भी एक बहुत वड़ी बात है एक लाख गाओं को डिजिटल करने का जो खैसला लिया है उससे गाओं के अंदर रोजगारी भी बढ़ और गाओं को सेल्व सफीशन्ट बनाने में यह जाओं को डिजिटल करने का जो फैसला दिया गया है मैं मानता हूं यह बहुत बड़ा फैसला है और इसके लिए हम नरेंद्र मोधी जी को पार्टी की और से बता ही देते हैं मित्रों भारत की आजाद होने के बाद रक्षा क्षेत्र के लिए सबसे बड़ा प्रावधान इस बजेत के अंदर किया गया है सबसे बड़ी रासी इस बजेत के अंदर प्रोवाइड की गई पुदान मंत्री जी ने ये कड़कर देश की रक्षा के लिए नरेंद्र मोधी सरकार का जो कमिटमेंट है उसको प्रदसित करने का काम किया है मैं मानता हूँ कि पहले वन डेंक वन पेंशन और ए रेकोर्ड राशी बज़ेट के अंदर जो प्रोवाइड करी है इसके माध्यम्थे देश की रक्षा को सुनिचित करने का काम किया है नौर्थिष्ट के विकास के लिए पहले दिन से सरकार कटिबद रेल के नक्से पर पूरे नौर्थिष्ट के राज्यों को लाए हैं एरपोर्ट के नक्से पर हवाई नागरी कुडियन के नक्से पर नौर्थिष्ट के हर राज्यों को लाने के बाद नौर्थीश्ट के विकास के बजेक में 21 प्रतिसथ की भृध्धी ये आज तक की सबसे बड़ी भगेटरी भृध्धी है मैं मानता हूँ कि नौर्थ इस्ट के विकास के प्रसिक कमिट्मेंट को भाक्ते जन्ता पार्टी की नरिंद्र मोधी सरका ने एक बार फिर से प्रस्तापी करकर सत्यापी किया है उजोला योधना ने अब तक 6 करोड गरीब महिलाओ को उनकी रसोई को उनके घर को दुएं से मुक्त करने में एक बहुत बड़ी राहत लिए और योधना को आगे बढ़ाकर 8 करोड तक का लक्स रखकर देश के करीब करीब 80% से ज्यादा घरों के अंदर जैस का चुला पहुचाने का लक्स मरिंद्र मोधी सरका ने रखा है मैं मानता हूँ देश की घरीब महिलाओं के लिए यह बहुत फाइदेमंद होगा देश के मध्यमबर के लिए जेड सारी रियायत इस बजेट के अंदर प्रदानमंत्री जी लेकर आए सबसे पहले धाई लाग तक की आईकर की सिमा को सीधा डबल करकर पांच लाग तक की सभी आईकर से मुक्त करने का काम करकर देश के मध्यमबर को बहुत बड़ी रहत देने का काम किया है और मैं मानता हूँ मद्यमवर्ग जो प्रधानमंत्री जी से अपेक्सा करता था उससे कुछ ज्यादे ही प्रधानमंत्री जी ने मद्यमवर्ग का समर्थन करने का काम किया है और जो निवेश कर पाएंगे निवेश करना चाते हैं ऐसे सभी करदाताओं को अब 6.5 लाख रुपिये तक कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं एक प्रकार से निवेश जो कर पाएंगे उनके लिए आईकर की मर्यादा 6.5 लाख तक की हुई है और जो निवेश नहीं कर पाएंगे उनके लिए 5.5 लाख तक की कर दी गई है और कई सारी रियायते इसके अंदर दी है आईकर की मर्यादा के अंदर पहले एक घर का रेंट उनको बेनिफिट कराता था अब दो घरों को करकर मध्यमवर के कई लोग जो अलग अलग जगे पे नौक्री करते हैं अपने बच्चों को पढ़ाते हैं इनके लिए बहुत सरकार बढ़ा कर 50,000 तक ले जाने का काम किया है धेर सारी रियाते मध्यमवर को इलिए भी यह सरकार लेकर आई और मुझे आनंद है इतना सारा करने के बाद भी फिसकल डेफिसेट को नियंत्रित करने में सरकार सफल हुए 13.4% का बजेट घाटे का लक्ष रखकर इस सरकार ने इस सारी रियायते दिये इसका मतलब राज्य की देश की इंकम बढ़ाने में तुनिल जी ये बजट क्योंकि चुनाओं से पहला अमिशा कर रहे थे और अमिशाहा ने जिस तरह से इस बजट का बखान किया उससे साफ है कि सरकार चुनाओं मोड में आप जो है बजट के जरिये संकेत और संदेश देने की कोशिश करेगी कि सबका साथ सबका विकास का नारा सिर्फ नारा नहीं बलकि विकास इस बजट के जरीए धलक का भी है जिसका जिक्र अमिशा अब कर रहे हैं तो हम इशा बता रहे थे किस तरह से सबका साथ सबका विकास इस पूरे भजट के दौरान आपको देखने को मिला लेकिन काफी दिल्चस्प बात किसानों की और जवानों की तो यानि जो जै जवान जै किसान का नारा जिसका जिक्र सदन के भीतर भी हुआ जब सीधे तोर पर किसानों की आये का जिक्र किया गया सीधा डिरेक्ट खातों में पैसा डालने की बात की गई तब सीधे तोर पर जै किसान का नारा दिया क्या दिविन परमुक सब यही होगा जै जै जवान जै किसान यही नारा होगा आप लोगोगा हम करे आ रहे हो गोशना पहले होती तीना पिछले 64 साल में पिछले boiling जो किसान की हो जवान की हो आम आदमी की हो गरीब की हो कमजोर की हो पिछड़े की हो उजवला की हो गंगा की सफाई की हो या वरदा पैंसन की हो या गरीब लोगों के मकान जितने विए परधान मंत्रिया आवसी है देकि सबसे बड़ा आयू सुमान भारत का जो मिसन है चार महीं दस लाख लोगों को सीधा लाएं पर मुक्सा इन हजार करोड लोगों कर रुपिया आप आप मैं बता रहा हूँ मैं मेरी बास हो भारती जंता पार्ट जो आज बात कर रहा हूँ मैं जब गंगा हमारी साफ हो रही है तो सर्व मैं बात क्यों छोड़ दें हमारा हिस्चा है उन्हों ने परियास किया और उसको स्पीड का पढ़ाने का प्रकर भी ने किया दौन प्रमुक साब आप तो जमीनी नेता है मैं आप से पूछ रहा हू है तो मैं कहता हूं कि कही भी गंगा का पानी होगा और के योगया में तो शर्म सावूं मैं कहना चाहता हूं हमने के गौन अपको घुमा के लाता हूं कि जो काम हम लोग कर रहे हैं वह जम्हीं पक listen आप उसको पर्टेक्शन आपका थीक है एक सेकंड बहुत दिर से स्वाथी वेट करें स्वाथी महलाओं के लिए आप किस तरह से देखती है इस बजट को क्योंकि आप एक ग्रैणी है जरा समझाइए हमें फिर मैं उसके बाद लग्तत बड़ोजा साब आपके पास आ रहा लेकिन काफी कुछ किया है इस सरकार ने मैं काफी मतलब खुश हूं इस चीज को लेके जैसा कि अभी जो हमारी बेसिक जो सबसे बड़ी बात में कहना चाहूंगा जो हमारी डेली की रिक्वार्मेंट है जैसे डाल चावल जो हमारा डेली का डेली रोटीन की चीज़े जो कि घर आप चलाते हैं और घ्रस्ती को लेकर मैं इस बात पूसना चाहूंगा आटे दाल का भाव पता चल गया यह बात हमने सुनने में आती थी लेकिन अब एक बात रही है आप लोग खुश है कि आप बिल्कुल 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 काफी काफी इंपैक्ट पड़ा ह जब ताइम था चाहिए दाल को ही ले लो जब उसका दाम कहां जा रहा था डेड़ सो से उपर जा रहा था और काफी अप कंट्रोल में है और ऐसे ही अगर आप सबजी और डेली रोटीन मतलब सबजीयों की चीज़ों को भी ले ले तो मुझे लगता है काफी कंट्रोल में ह है टोटली यह आपका गैस जो आप कह रहे है गैस में जैसे आठ करोड लोगों को आठ करोड महिलाओं को कवर करने की कोशिश की उन्होंने कि उन्हें उन तक गैस जाए लेकिन उसके साथ सबसे जो ज़रूरी चीज है कि मुझे लगता है जो एक पैसा है पैसा थोड़ा सा कम हो कि ताकि जो अभी उन्हें गैस प्रवाइड हुई है वो लंबे लंबे समय तक उस चीज़ का स्तमाल कर सके अब समझ जैसे जो गैस के जो अभी दाम है जो अभी है अगर यही कंट्रोल रहेंगे तो जो मुझे लगता है जो आठ करोड लोगों का जो इनका प्यूश क जो है जो है प्रेस कांफरेंस करें सीधा रुक करते हैं प्यूश क्या कुछ कह रहें सीधा रुक करें जी थी दिर्श प्रीथ प्रत ऌन्ट्र श्युश्टर मिन जो शी शीफिय नाराएं जावण्या जी जी मिनस्ट प्रवीने नीज सीधाट शूबराइड्ड गार जी सुभर्च शंटर जी सेकेटरेंस ट्रेवेंस के अजेवसन पंडेंजे जी सेकेटरेंस पिनानचल सरी Friends, first the Finance Minister will make his opening remarks. Thereafter, we'll take some questions. I presume that you have kept your phones in switcher for a second more. Without further ado, may I now request Sripuyus Gohalji to make his opening remarks. Thank you, Mr. Kaat. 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 Thank you, Mr. Kaat Thank you, Mr. Kaat. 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 किसानों के लिए किया जो अब तक के भारत के इतिहास में सबसे बड़ा प्रावधान है कोई भी किसानों को लाब पहुंचाने का कि कई बार कि सर्चा होती है कि कि अन और्गनाइज सेक्टर जो लेबर होता है कि उसको व्रिद अवस्था में जब वो साट वर्ष पार कर जाते हैं तब काम मिलने में करने में भी तक्लीफ होती है कि सोशल सेक्यूरिटी का साधन ना होने के कारण व्यवस्ताएं ना होने के कारण व्यवस्ता में कुछ न कुछ तक्लीफ का सामना उनको सहन करना पड़ता था उन सभी ऐसे और एक प्रकार चे अनुमानित 42 करोड ऐसे अनौर्गनाईस सेक्टर में काम करने वाले हमारे मजदूर भाई भेनों के लिए ये एक बहुत बड़ा योजना केंद्र सरकार ने सेह की है जो इसी महिने से लागू कर दी जाएगी जो भी ऐसे अनौर्गनाईस सेक्टर में 18 वर्ष से 40 वर्ष के आयू के लोग काम कर रहे हैं कोई ठेले वाला हो कोई छोटा दुकान में नौकरी करता हो खुद्रा व्यापार के साथ जुड़ा हो किसी पकार से कोई कारपेंटर हो कोई प्लंबर हो कोई मोची हो हमने इसमें घरेलू कामगार को भी जोड़ा है जो घरेलू कामगार सभी के सहायता के लिए घरों में काम करते हैं घरेलू कामगार को भी स्कीम का लाब मिले यह सुनिश्चित करते हुए ऐसे करोड़ों की संख्या में लोग एक छोटी रकम हर महिने अपनी पेंशन स्कीम म अठरा वर्ष का कोई रख्ती इस स्कीम में जुडता है, तो मात्र पच्पन रुपए प्रतीम महिना उनको इस स्कीम में डालने पड़ेगे। कोई 29 साल का व्रक्ति 10 साल बाद जुड़ता है उनको भी शायद 100 रुपए ही डालने पड़ेंगे प्रतीमा और केंद्र सरकार उतनी ही राची जोड़ेगी उस पेंशन अकाउंट में किसी के 100 रुपए जमा हुए तो हम भी 100 रुपए उसमें जोड़ेंगे और ऐसे करके साथ वर्ष की आयू के बाद एक बार वो हर महिने इसको पेंशन स्कीम में अपनी कॉंट्रिबूशन दे और केंद्र सरकार दे तो तीन हजार रुपए हर महिने एशॉर्ड पेंशन अनॉर्गनाइज सेक्टर के हमारे भाईयों बहनों को मिलेगी यह अपने इसी के नित्रतों में और मैं समझता हूं इस कल्पना से करोड़ों ऐसे परिवार और करोड़ों ऐसे लोग जुवर्द अवस्ता में तक्लीफ में आते हैं उन सब को बड़ी राहत मिलेगी इसी के साथ साथ किसानों में एक बड़ी समस्या कभी आपदा बड़ी सिवियर केलामिटी आती है बड़ी आपदा आती है जिसमें NDRF से भी मदद दी जाती है कि इसे सरकार द्वारा जब ऐसी आपदा आती है अभी अभी हमने उधारन के लिए महराष्टा में देखा कि ड्राउट कई डिस्टिक्स में आया कई जिले कई पच्चायतों में ड्राउट की सिटी आई NDRF से तो सहयता मिलती है लेकिन जो किसान का कर्ज होता है जो लोन होता है उस लोन को रिचेड़िल किया जाते है और एक साल के लिए उस लोन पे भी बेद्वाज की चूट दो प्रतिशाट दी जाती है और अगर समय पे पहें कर देतो तीन पतिशत अधिक छूट एक साल के लिए मिलती है ऐसे आपत्ता ग्रस खिसानों को हमें ध्यान में है कि जब ऐसी कोई आपत्ता आती है वैसे तो प्रदान मंत्री फसल बीमा यूदना के तहर पूरा भुक्तान शत पतिशत भुक्तान खिसान को मिल जाते है लेकिन कभी किसी से रह जया फसल बीमा यूदना के साथ जुड़ना ऐसी परिस्ति के लिए अगर लोन रिशेडियूल होता है तो अब हमने सुनिश्चित किया है कि जितने समय के लिए रिशेडियूल होता है उस पूरे समय के लिए दो प्रतिशत सालाना ब्याज में छूट मिलेगी और अगर जो रिशेडूल रिपेमेंट डेट है जो नई सीमा अफ़ी तैकी गई है जिसके रिसाब से किसान को भरना है उस रिसाब से वो अपनी लोन को वापिस दे दे तो उसमें भी अधिक तीन प्रतिशत ब्याज की छू किसान को अधिक मिलेगी तो जो आज अगरिकल्चर लोन पे जो सुविदाएं मिलती है ऐसे आपस्ता गरस इलाकों के लिए वो ही सुविदा पूरे रिशेडूलमेंट पीरेट के लिए भी देने का निरने सरकार ने आज किया इसी प्रकार से एक बड़ा वर्ग है किसानों में जो एनिमल हस्बेंडरी और फिशरी के साथ जुड़ा हुआ है यह ब्लू एकॉनमी को प्रोसान देने के लिए मानने प्रदान मंत्री जी की बड़ी संवेदना रहती है और एनिमल हस्बेंडरी और फिशरी एक ऐसा वर्ग है जो बड़ा उत्पादन भी करता है लगब अनुमाने देड़ करोड लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं उन सब को अब आगे चलके जो भी वो किसान की तरह लोन लेंगे रिंड लेंगे उस लोन पे शुरुआत में दो प्रतिशत ब्याद की छूट मिलेगी और जब वो रीपे करें समय के हिसाब से तो तीन प्रति प्रतिशत रह जाएगा ऐसे देड़ करोड लगबग लाबानती रहेंगे इस नहीं काफी महत्पूर्ण हर जक्ति के लिखास से बताया और बताया है कि विकास में मील का पत्थर साबित होगा ये बजट और आने वाले वक्त में इस बजट से देश के भीतर परिवर्तन भी दिखाए देगा और खास तौर पर किसानों को लेकर भी जूश्गोईल अपनी बात को रखा उन्होंने कहा कि किसानों के लिए अब तक कोई ऐसा बजट जजके पिहास नहीं इह नहीं जो इस बार आया है आव खासतोर पर किसानों के लिए सब्सेज महत्पूर बजट इस बार रखा गया है इसंनल बजट के ने पहलूँ और उसपशर चर्चाम लगातार कर है हमारसाथ एक बड़ा इसवक्त मौझूद है आपको उस्वक्ते सरकार मौझूद है अब शास्वि साथ साथ जुड़े हुए है बीज़पी की और से स्वाथी मारसा जुड़े ग्रैनी और साथ इसाथ हमार सांथ दो मेमान और इसवक्त नइस वक्त बढ पर्णो रहाएं जो की कॉंगरेस की और से पार्टी घपपक शक्रे हैं और साथ ही हमकासाथ दो मेंद और जूड़ चुके हैं हमसा सुधान्शू जी जुड़े हुए हैं और तान रसंसाब जी मैंन जुर गए हैं समाजवादी पारटी और से अब मुझे जल्दी से लत्पत्रोडोर साब आपके पास आना चाहेंगे सर इतना उदास क्यों है इस बजट को लेकर आप लोग जिरा समझाईए जनता को लत्पत्रोडोर साब मेरी आवास पहुच रही आप तक जी हेलो सार इतना नरास क्यों है आप बजट को लेकर कॉंगरस इतना नरास क्यों है हेलो चल यद्recht दुबारा से कनेक्ट करेगा चांदससाब चलिए आप ही डिफेंड करिये सर कॉंगरस को मैं समझना चाहूँगा क्या आप भी नरास है आपकी भी नराजगी या क्या चावला जी मैं सुबह आपकी चैनल पर डिबेट पर था जब बजट आया नहीं तो उससे पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि अभी प्यूश गोईल जी बोल रहते कि किसानों के लिए उन्हें ने सो एक बहुत क्रांथी कारी कदम उठा दिया सोदो हजार करके अगर किसी किसान का परिवार चार सदस्तों का परिवार है तो प्रती दिन उसको कितने रुपए मिलेंगे इससे जादा प्रती दिन एक परिवार को नहीं मिलने जा रहे तो इसमें कौन से बहुत बड़ा काम कर दिया है सरकार ने इतनी बड़ी कौन सी पीट थप थपाने वाला काम कर दिया है और आपके चैनल पे सुबह भी मैं बोल रहा था जो पास लाग रुपए उन्हीने टेक्श की बात की है आपके ही चैनल पे बहुत से विवर्ष जो दरशकते उन्हे ने कहा det?रte को अपना पैसा चुपाने के के लिए छुराने के लिए हम बहुत से जतन करते हैं हम किराय की रसीधे लगा देतें या दूसरी चीज़ कर देतें तब जाकर उसको अपने हम जो हमारे पास 50 वजार अगर्म महिना कमाता हूं तो मेरे पास बचता ही नहीं कि हम सरकार को कुछ टेक्स दे पाए पब्लिक चोर है क्या पूल रहे हैं सर आप नहीं चावला जी यह मैं नहीं बोल रहा हूं यह आपके मैंने कहा कि मैं सुबह आपके चैनल पर जो दर्शक बोल रहे थे कि मैं अपने हम पचार कुल मिलाकर मुझे यह समझाई यह देखिए यह किसानों को बहुत जादा लाब होने वाला नहीं है अच्छा लाब होने वाला नहीं है दवेंद पर जवाब दिए फिल्टत बड़ार आपके पास आ रहा हूं ते वाला नसी से भी हमारे पास जो है कु बहुत अच्छी बात कही है कि है जिस तरीके से बात चला ये इनों ने कि इससे लाब क्या होगा किसानों को कितना बढ़ होगा मैं इक तो पूछना चाहता है यह की जिसका जबाब मांग रहे हैं। को मैं पूछना चाहता हूं कि इन्हें अपने घरबा में जहाथना चाहिए कि यह कितने बड़े दानवीर हैं अभी कल पर सुनके उपर मुकदमा रिष्टर हुआ इन्हों ने यूपी में जो घपला किया पैंसा नहीं हो जो पर मंत 500 रुपे उस गरीब ही के थे जो आज हम जिसको हम देना का काम कर रहे हैं आप लोग ड़कार गए उनको चिलाते फिर मुकबर निकिया अरे आप की चौरी बंद करने का काम किया पहले हमने चाहिए उसके बाद हमने इमांदारी से चाहिए आप उठाके आप उठाके देख तुमसे बड़े चौर नहीं है एक सेकिड़ आप लोग हैं आप लोग मुकदमों का सामना कर रहे हैं जाए पता लगड़ा आप बात करें तो अच्छा रहेगा तो अच्छा रहेगा तो बजट पर आपको इस्टीक जवाब देना चाहता हूं लेकिन आपका इस्टीक कोश आप नहीं है तो इसके पहले पाते जब आपने जाके माया होती जी कि गौद में बैटेंगे हमना हमका बदाई दी थी क्योंकि आपका शरवनास का टाइम था वो इसलिए दी थी प्रमुक साथ अच्छे काम के लिए आप हम चल्जा करें आप पार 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 आप उसको कि कैसे आपने काटे से काटे को लिगा आप करते हैं ना सर एक सके एक सके लट्मत परोज़सां मेरी आवास पहुंच रही है अब आप तक देखे तिलक चाओला जी ये सरकार ने जब अपने पूर्ण पांच बजट लागों किये उसमें पूरी तरों से ये सरकार फेल रही अंत्रिम बजट से सरकार से कोई उमीद नहीं की जा सकती है मानिय परणार मंत्री जी मानिय अबित मंत्री जी के केवल हरे सूट पहने से किसानों की स्थिटी ठीक नहीं हो सकती है ये सरकार 2014 में कह क्या है थी कि हम किसानों की MSP का दुगना देने का काम करेंगे जिसके लिए सरकार ने कोई काम ने किया जब सरकार के 60 दिन मुस्किल से बचे हुए हैं तो इससे क्या उमीद की जा सकती है आप एक चीज देखे आईश्मान यूजना की ये बाते कह रहे हैं और पिसले साल बजट में इसका प्रावधान किया गया है और उसमें भी 800 क्रोड साथ का इन्होंने काम किया है और चुनाव नजदीक आने किवाधा रिकांटी स्वीश्य की जञता है देखे भी, लिए पहले अपनी में कह सकता हूं यह सरकार कहती सबका साथ सबका विकास इसको बोड़ तो सबका चाहे लेकिन विकास यह केवल दस बारा व्यापारियों का करना चाहते हैं एक चीज पूछना चाहता है इन्होंने कहा कि हम ने पहली बार 22 फसलों का MSP ताई किया है 50 परसेंट बढ़ा के ताई किया है क्या अंतरिम बजट में यह ताई करेंगे पांच साल तक जब इन्होंने पूर बजट दिये तब क्यों नहीं किये गे कितने किसानों की आई बड़ी है लगाता सरकारे आकड़े करें तक दुट एक सकति बार बार उनके कंदों को पीछे छुपकर घूप यह कहेंगे आपको लेकर आए एक सब्सक्राइब पांच मिन्ट सुनने के चंता रखे पहले देखे चाहुला जी जिस प्रोसे ये बीच में डिवेट को डिश्टरब करने का काम करें इनकी इस तरी पता चलती इनोंने अपना पक्ष रख रख रहे हैं अब रांच सब्सक्राइब कोई ब इस पॉइंच की और जाए 10 को लागु किया है 137 योजनाओं में कि मैं मैं उसी 136 योजनाओं में कि चाह से इंडिया जाहिए इस्टारट सप इंडिया ओडिया हो चाहिए स्मार्ड सिर्टी ओओ चाहिए आदस ग्राम युजगार हो चाहिए सुरजगार हो यह बताएं कि इन्हों ने 137 योज़ाओं में किसी योज़ना को सबलता पूर निभाया है आज भी सारी 80% योज़ना है इनकी या तो 10% काम करने के बाद बंद हो गए या पूरी तरह से फ्लॉप हो चुकी है आज ये नया जुमला ले आज ब निस्दी ये सरकार किसान विरोदie नियुक्तर पूर्गार हो यह सरकार किसान विरोदी है उन नौजवानों के रोजगार विरोधी है आपने का है ये किसान विरोधी सरकार आप इस प्रजेट के सब्सक्राइब कैसे हैं जी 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 मैं इसी बात को कहना चाहरा हूं आप आज देखोगे इस देश के अंदर सबसे जादा आत्मत्याइर किसी सरकार में हुए तो मुदी सरकार में किये सबसे ज़्यादा यह आम डानी गिरी है तो मुझे किसानों की गिरी है उसके अलावा आज जिसके आपको टाइम ने मिले लगा वेट मेंटना समय नहीं है कौन सान रिकार्ड है आपके पास इस बात कारें पिछले एक साल में 37 लाख रोजगार खतम करने का काम करने का क्या है आप पता नहीं कौन सा आकड़ा ले है वो कह रहे कि भाईया पेरोजगारी का अकड़ा जारी कर रही है वो इस्तीफा दे रहे हैं सरकार के पास आकड़ा है नहीं जारी करने के लिए आप कौन सा अकड़ा ले है इस्तीफार दिया जारा उन्होंने पता है सरकार हमें आकड़ा जारी कर रही है ठीक है अवाम की बात ठीक है पहले तो सबसे पहले बता देना चाहता हूं कि आप बेरोजगारी जो चिला रहे है उसका अगर कोई भी ऑन रिकॉर्ड आपके पास है सो तो आउन करके करें अगर इस पर जूटी बोलना है अगर इस पर कुछी बात बनीए तो अपने तरीके से कुछ जाओ हमने जितना सुधार बेरोजगारी में किया है वो खिसान से लेकर जर्वान से लेकर आप जो नागरी के उंतर लेकर हमारा इस तरीके से बार बार चिला रहे हैं इस से पहले हमारे किलो बजटाप उठा के देखो फजसे पहले उठा के देखो उसमें हमने क्या नहीं किया अप उजुबला तो हम क्या कुछ कह रही है उसको चुनावी बजट तो कह सकते हैं परंत इनों ने जो बजट दिया है बहुत ही बढ़ियां दिया है बैपाजियों की मांगती ढाइलाग से पांच लाग की वह भी पूरी कर दी है और वो द्योगों को बढ़ाने के लिए इन्होंने में दो पर दूरों के हितों को ध्यान में रखते हुए उनको तीन हजार का पेंसन भी दिया है परंतु बैपारियों को नहीं दिया यह मांग हम लोग की आज भी है आगे भी रहेगी और किसानों में भी इनोंने जो किया है दो हेक्टेवर से कम का वो भी अच्छा काम किया है देखिए इस बार का बजट आम आदमियों के लिए और व्यापारियों के लिए बढ़ा अच्छा है सबसे पहले उन्होंने आम किसानों को रहा दी किसानों के खाते में 6,000 रुपए सालाना उन्होंने फसल के लिए डारेक्ट उनके खाते में पेश किया उसके बाद मजदूरों की चिंता की मजदूरों के लिए अभी तक किसी सरकार ने काम नहीं किया था लेकिन इस सरकार न अद्मियों के लिए आम मध्यमवर्गी परिवारों के लिए अमरित का काम किया है इन्होंने और इससे हर एक व्यक्ति इस बजट से काफी खुश है जो हम लोगों ने अंदाजा लगाया था उससे कहीं ज्यादा बजट अच्छा इस बार का मिला है कि जनाएक बयान और आरा प्रतिक्रिया लगातार बढ़ती जा रही है सुर्परताब शाही क्या कुछ कहने जरा सुनिए प्रतिवर्ष 6,000 रूपए देने का पैसला किया है और इसके लिए बजट में 75,000 करूर रूपए के प्रावितान किये हैं प्रतिमाह किसान को 500 रूपए उनके खाते में जाए चरिया अब सीधा रुक करें अपने मेमानों की तरफ अब मैं आर्चास के नजरिये से बजट को समदना चाहूंगा सुदांचु जी आप से और आशी जी आप से आप दोनों से सबसे पहले सुदांचु जी मुझे यह समझाईए जिसका जिक्र मैं आभी आशी जी से कर रह है तो चुनावी नजरिये से तो बहुत ही अच्छा है और हम लोग का परिवार पिछले 40-50 साल से टैक्स पेर रहा है तो कोई भी टैक्स में रिलीफ आती है मुसको हमेशा वेलकम करते है इसमें है बहुत अच्छा चुनाव के लिहाद से बहुत अच्छा है बट इसमें अगर यह आगे के जो स्लैब्स हैं उनको भी अगर कुछ कवर करते तो क्योंकि अब एक स्ट्रेट अवे जो स्लैब आएगा वो स्ट्रेट अवे 20 परसंट का आएगा वो एक डिटरेंट मताब वो एक उसमें भी अगर कुछ चेंजेस करते तो ज्यादा वो भी एक वेलकम मूव होता बट मासिस को इन्होंने इस तरह से पांच लाग किये और डिर लाग एटीसी को कवर करके साड़े च्छे लाख रुपय का बहुत अच्छा कवर किया है जो एक साइकलोजिकली भी है सबकी मांग भी थी और शेहरों में रहने वाले लोगों के लिए अब इतना इंफ्लेशन है तो वो यह फिगर है तो बहुत अच्छी बात है एकनॉमिक नजरिये से मैं जो बार-बार बात कह रहा हूं कि रूरल सेक्टर में जो इन्फूजिन ऑफ कैपिटल था पिछले 70 बर्शों में चाहे वो बीजेपी की सरकार रही अटल जी की सरकार रही कॉंग उसकी ग्रोथ बहुत कम थी और उसमें ग्रोथ तभी तेजी आ सकती है जब इन्फूजन ऑफ कैपिटल हो जैसे आज आज आप देखेंगे केवल खाद्यान और डालों का उत्पादन होता है लेकिन जो एकनॉमी में रिच्च है फलों का उत्पादन है सब्जियों का योग है एरिकल्चर में बहुत सारे ऐसे योग हैं जिन पर पिछली सरकारों ने बहुत ज्यादा ध्यान देने की कोशिच नहीं किये अब जो एरिकल्चर में इन्फूजन ऑफ कैपिटल होगा यह जो छे हजार रुपए साल का है यह जब छोटा किसान जब अपना एक जबूरी में उसको बेचना पड़ता है उसको होडर नहीं कर सकता है क्योंकि उसको बीज और इन्पूट्स खरीदने बीज खरीदना खात करीदना और सिचाई के लिए पानी की विवस्ता करनी है तो वो कम दामों में बेच देता था अब होगा यह कि मानली चोटे किसान न बीज और फर्टरिलाइजर खरीद लेगा तो चोटे किसान को एक बहुत बड़ा संबल मिलेगा इसकी कलपना हम शहर में बैठके नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो चोटा किसान जिसके लिए एक-एक पैसा बहुत महत्तपूर्ण होता है तो वो मिलने वाली बात है दूसरी बा चांदसन साब मैं आपके लिए कुछ आकड़ा पढ़ रहा हूं और बडोला साब आपके लिए भी ज़रा गौर फरमाइएगा इससे पहले पढ़ा मुखर जी ने जब ये 2012 का जिक्र किया था बजट का मैं कर रहा हूं तब आयकर में छूट की सीमा दी थी एक दिशमलो आकड़ाई लाक रुपे की गई ये इंकम टैक्स की रिमिट है अँट के लिया था इस कि बटोला जा सबte देख बिल्कुल दिया बिल्कुल बिल्कुल लेकर आप लोलह को सवाल पार्टी ने तब भी सवाल उठाएते समाजवादी पार्टी आज भी सवाल उठा रही है क्या सवाल उठा रहे हैं आप इनको इन सरकारों को कंपेर करके आप इनको जस्टिफाइड नहीं कर पाएं गया सब्सक्राइड नहीं कर रहा है सब्सक्राइड पार्टी अगर यह जो रहात नहीं नहीं दी है भारती जनता पार्टी ने अगर यह रहात यह दो कितों कंपी तो आप दोनों सरकारों को बराबर कर दीजिये भाजबा को कार कर दीजिए भाजबा को भी कर दीजिये आप बाहर से समर्थन कर रहे थे क्योंकि अंदर से कोई और समर्थन कर रहे था इसलिए आप लोग बाहर से समर्थन कर रहे थे है कि वार्ती डनता पालंट। जो और पार्टी का प perspectives करने के लिए पार्टी पार्टी यह कांग्रेस की जोट नहीं आम जन की है और आम जन में हमारे बजट को श्राहा है आप देखा बाइट के माध्दन साथ ले और परती चाहिए रही है कुर्ची नीचे से निकल जाए एक सेकिन नहीं रहे बड़े जोसे रहा होज में बात कर रहे हैं आप चुबेंगे इंतिजार कीजे जान दशाब दशाब ली वक्त बतायेगा काटे और तलवार का आपके सामने एक सेकिंड सर वो अपनी बात इतना चाहिए इंतिजार कीजे गोरतपूर भी बताया था कहता थूलगूर भी बताये आपको दोजार सोने आप दिला रहे हैं फेर स्थारे आफ न जब हाती सवारी की थी अब हाती की करने ध्यान रहा जादा समय नहीं पर दिया आपको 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 थारोना जिस गोदी में आप लेना वह बेहनजी वी तयारी करने आपके साथ के लिए सब जानती है क्या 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 करें अच्छा थो ना लग रहा है आप लोग इस तरह से बात करें एक सेकंड साब चांदरसं साब अडिटोरियल आप लिख लिया करें बता जिये करें किस पर चरचा करें किस पर ना करें फ्लीज एक सेकंड एक सेकंड बड़ो साब आपके बास आ रहा हूं सुधानशु जी का नाम भी रही है और पनी बात रखेंए फ्लीज आप तरह ले हाथ उता रहे थे तेके हम लोग एक तो मुद्दे पर ही रहे बजट पर रहे तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन रा निति करते हैं मजबूर यह एंची दूसरी चीज सबसे पहली चीज यह है आप दे तो तभी सकते हो ना जब मजबूत होगी तो यह एक टोटैलिटी में देखना होगा खाली यह आपस के एक कंट्री को सबसे उपर रखके देखना होगा यह नहीं होगा कि एक पार्टी इंपॉर्टेंट है वो बोल रही है आंक्रे क्या बोलते हैं वो सबसे मैं उसी आक्रों के साथ से आप से पूछ रहा हूं सर यह जो बड़े-बड़े दावे और वादे किया जा रहे हैं टैक्सपेर हमारे पास है नहीं पैसा कहां से आएगा यह अगर आप देखे तो पिछले साल ही हमारे टैक्स का मैंने एक फिगर दी थी कि दो हर्यार चौदा में जो डारेक्ट टैक्सेशन टैक्स था वो 6.38 लाग करोड था जो 12 लाग करोड उपए की इन्होंने फिगर रखी है और साथी साथ एक फिगर और आई थी आपका की अंडिस्क्लोज इंकम एक लाग तीन तीस हजार करोड उपए करीब इन्होंने अंडिस्क्लोज इंकम से भी निकाले हैं तो ऐसा नहीं है इनके पास बहुत सारे प्रोवीजिन्स हैं जहां से टैक्सेशन आ सकता है जहां से जिसमें सबसे जरूरी चीज जो थी जो लास् हमारे FM साम ने बोला था वो यह था टैक्सपेर को उन्होंने रिस्पेक्ट दी है सबसे बड़ी चीज है जिसको हम लोग टोटल ओवर्लुक कर देते हैं सबसे जरूरी है टैक्सपेर को कि उसको उसको यह लगेगा कि inclusion है उसने contribution किया उसको तो सब भूल जाते हैं बस पूछारा मैं समझ रहा था कि राधनिती ही होगी लेकिन में राधनितिक एंगल से ने बढ़ रहा हूं सर वही गादीती ही होती होती रहेगी तो हम लोग वैसे ही कितना time वैसे ही waste करते हैं मैं उसी योजना प्यारा हूं मैं आपी समझना चाहूँगा export 2014 के मुकाबले हमार कम हुआ ठीक है सर रुपे की कीमत 72 पहुची ठीक है सर डॉलर और इसके साथ साथ जब हमारा सस्ता क्रूट था तब हमने उसको बैलेंस नहीं किया अर्थशास्त के नजरिये से क्योंकि आप लोग बैतर तरीके से समझते हैं तो इसलिए मैं से सवाल ये उठा कि भाईया प ये रुपे की जहां तक आपने बात करी तो ये internationally सारी करेंशी पर हुआ है सिर्फ एकिसर इंडियन रुपी पर नहीं हुआ सारी करेंसी पर हुआ है और हमारे या भी उसी के proportion में हुआ है और उसको अगर हम detail में जाए तो हम 74 पहुचने के बाद वापस 172 आए है तो मीरे मे जहां तक एक्सपोर्ट्स की आपने क्या कहा मैं नहीं समझ तक करेंगे आज अगर इन्होंने एक फिगर दी है कि एक करोड तिरपल लाग घर उन्होंने बनाए तो सब कहीं से तो आएगा ना वो पैसा रोडे उन्होंने कहा 14 किलोमीटर की जगे 27 किलोमीटर की परडे की बनाई तो कहीं से तो पैसा आएगा ना उसका कहां से आएगा साब पैसा और आज जब लोग हर कोई जुडेंगे एक होता है वर्ड इंक्लूजन इंक्लूजन में जब हर भारती जुडेगा तो देश प्रो कि नहीं जाती है हर किसी की अपनी फ्योरिया पटोला साब मैं आपके पास आ रहा हूं जल्दी से मुझे कमेंट दीजिए सर कि अपत्ति किस बात को लेकर आए ताकि हम आप आप लोगों कि अपत्ति को दर्ज कर पाएं हम समझ पाएं कि इस बात को लेकर आप लोगों कि अ हेलो बटोला साब अबत्ती जर्श करेए सर किस बात को लेकर अबत्ती है ता कि मैं देवेंजपर मुझसे समझ पाऊं कि भाईया तुमने यह क्यों नहीं किया बताइए अब देखो देखें चावला साब टैक्स में जो छूट की बात कहीं जा रही है जिस टैक्स में पांच लाख तक केले पांच परसेंट छूट की दर दी गई है उसके अंतरगर पांच से दस लाख केले सीधे बीस परसेंट की जो छूट है जैसे पांच लाख एक रुपया कोई भड़ता है उसके जो गैप है 15 पर सेंट कंतर पड़ता है इससे टैक्स बढ़ने वालों में एक तो असामानता अरे आप गलत कह रहें आप तो समझ नहीं आया तक टैक्स बढ़ने वाले मिल्सकिने के पांच लाग तो खते एक रुपए पर लगेगा टैक्स बढ़ने वाले को अरे एक रुपए पर टैक्स लगेगा आप क्या बोल रहे हैं एक रुपए पर एक रुपए पर लगे पांच लाक तो खी होगा अप अप गलत ब्याक्षा क्यों कर रहा है आप जिस तरह से अरे आपके समझ में नहीं आ रही है उसके बाद में स्टेंडर्ड डिड़क्षन है है आपके समझ में बाद नहीं आई आए साड़े छे लाक रुपय तरह आप को एक नहीं पेसे का टेक्स नहीं देना है आज के प्रोविजन के साथ चुप कराए और ऐसे श्रोता गलत कह रहा है आपको सुन लीजे, मैं उसी बात को कहना चाहरा चाहूं, लासाब, पहली बात तो ये है, आप जड़ा सच चुप रहेंगे मां साही, पूरी बात कहने दीजे, उसकी बात आप कही, मैं ये कहना चाहरा हूं कि जो पांच लागता के स्लैप में 5% का टेक्स दिया जा रहा है, उसके ब इंकम टेक्स दी जो लोग उपर बढ़ते, पांच लाग से उपर बने वाले लोगों के सग्या होती, वो निश्यत रूप से जादा होती है, उसना रिलक्स मिलता, पहली बात है, और पिछले दस साल जबाप सब्सक्ता में तब तम लीके अंतर कम, आप भी तो दस साल थे भ मारते रहे, अरे जुमले तो आप मार रहे हो, आप तो जुमले मार रहे हो, आप जानते है कि बार्ची के बार आपकी सरकार नहीं आएगी, आप उसकी चिंदा मत करिए, आपने दस साल में क्या किया, बन्माँजी की सरकार ने दस साल में ये बता जीजे मुझे, आप तो ध पर जो इनोंने तर जो आप लोग भी पड़े वादे कर रहे हैं उसका पैसा कहा से आगा यह लिजन का नो बता दी दिए न सर्टा के दारी से उपार टैक्स नहीं परेंगे लेकिन ब्रेक से जाने से पहले पहले मैं आपको एक बात और बता दूँ पिछली सरकार में पिछली सरकार में सुनिये सर पी चितमरम जी थे 2014-15 का अंतिनी बजट पेश किया गया था तो एकसरसाइस व्यूटी में बड़ी कटोती की गई थी तो वो क्या था सर 2004-05 में जो है अंतिनी बजट पेश हुआ जैस्वन सिंग ने डिरेक्ट टेक्स में बड़ाव किया वो क्या था सब करते हैं सर वो भी चुनावी साल में कर रहे हैं आपने विखिया आपने हर बार एक्साइज कम किया यारी क्या पारियों को फाइदा दिया तो टैक्स देने वालों की संक्या बढ़ानी पड़ेगी आप दो चीजों में फ़र्क समझे नहीं सब्सक्राइए दस साल तक आ पैसा कहां से आएगा इसको लेकर सवार भी विख उठार एक छोटा दब एक जल्द आते रहें